नमस्कार, आइए दोस्तों आज देख लेते हैं एक 32 फीट बाई 45 फीट में बनता हुआ घर का अब तक का पूरा काम और साथ में इस घर को बनाने में कितना रुपया का खर्चा लगा है इसके बारे में भी आप लोग को मैं पूरा जानकारी देने वाला हूँ। तो पार्ट वाइज देखिएगा इस वीडियो को, आप बहुत कुछ सीख सकते हो और अपने बनने वाले घर के लिए ये आप अंदाज़ा भी लगा सकते हो कि आपको अपने बनने वाले घर में कितना रुपया का खर्चा है वो आ सकता है। तो चलिए पार्ट वाइज देखते हैं कि आखिर इस घर को किस तरीक़ा से बनाया जा रहा है। आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पाए, इसलिए मैं आपको इस बनता हुआ घर का पहले साइड व्यू को दिखाऊंगा, फिर फ्रंट व्यू को दिखाऊंगा, फिर इस घर के अंदर भी लेकर चलूँगा और दिखाऊंगा कि किस तरीक़ा से अंदर में काम है वो किया गया है, कॉलम और बीम का पूरा डिटेलिंग के साथ में। तो देखिए 45 फीट का यहाँ पे आपको इस बनता हुआ घर के लिए साइड भी देखने को मिलता है और चार यहाँ पे विंडो आपको देखने को मिलता है। चारों का साइज साढ़े तीन फीट बाई चार फीट के आसपास का रखा गया है। बॉक्सनुमा डिजाइन के साथ इसे बनाया गया है। इसके साथ साथ इस घर का जो फर्श का लेवल है, अगर इसके बारे में जान ले तो लगभग ढाई से पौने तीन फीट के आसपास का इस घर का फर्श का लेवल को रखा गया है। आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो किस साइज़ का कॉलम का इस्तेमाल किया गया है उसके बारे में भी जानेंगे। बीम का क्या साइज़ है, उसके साथ साथ कितना सरिया का इस्तेमाल किया गया है, कितना एम एम का सरिया है, सारा कुछ आज मैं आपको बताने वाला हूँ। हाइट का बात किया जाए तो ढाई से पौने तीन फीट के आसपास का इसका जो ऊंचाई है घर का फर्श का, उसे यहाँ पे आसानी के साथ आप देख सकते हो। इस घर का जो बीम है उसका साइज़ का बात कर लिया जाए, हालांकि यहाँ पे कास्टिंग उतना अच्छा नहीं है, फिर भी देख सकते हो कि 10 इंची बाई 10 इंची का ये जो बीम है, ये जो डेप्थ है वो भी 10 इंच का है और जहाँ पे ब्रिक वर्क होता है वो भी 10 इंची का रखा गया है। ये वाला हिस्सा जो ऊपर वाला हिस्सा है जहाँ पे ईंट का जोड़ाई किया गया है, मतलब 10 इंची बाई 10 इंची का यहाँ पे ये बीम आप आसानी के साथ देख सकते हो। और इसमें चार सरिया का प्रयोग है वो किया गया है। ये दोस्तों 12 एम एम का चार सरिया का प्रयोग इस घर का बीम में किया गया है। और इसके साथ साथ ये जो कॉलम है, ये जो कॉलम आप देख पा रहे हो, इस घर के लिए जो टोटल नंबर ऑफ कॉलम है उसका संख्या 18 है। और इसके साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से काम है वहाँ पे किया गया है। 10 इंची बाई 10 इंची का कॉलम का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है और एक अच्छा फिनिशिंग के साथ कॉलम का कास्टिंग आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और इसमें लगा हुआ जो सरिया है, जो स्टील है, उसका बात कर लिया जाए तो जूम कर देता हूँ मैं आपको, देख सकते हो 12 एम एम का चार सरिया का प्रयोग इस कॉलम में किया गया है। 8 एम एम का रिंग का प्रयोग भी किया गया है, जैसा कि इस घर का बीम में किया गया था सरिया का प्रयोग, उसी तरीका का सरिया का इस्तेमाल यहाँ पे कॉलम और बीम दोनों में किया गया है, सेम सरिया और सेम साइज़ में।
उसके साथ साथ इस घर का चलते हैं फ्रंट व्यू की तरफ, फिर जल्दी से इस घर के अंदर भी चलेंगे और देखेंगे अंदर में किस तरीके से काम है वो किया गया है, साथ में कितना का खर्चा आया है उसके बारे में अभी आगे अभी जानने वाले हैं हम लोग। तो यहाँ पे देख सकते हो साढ़े चार फीट बाई सात फीट का आसपास का साइज़ का इस घर के लिए मेन डोर को रखा गया है। और इसके ऊपर में ये देख सकते हो छज्जा निकाला गया है। छज्जा इसलिए निकाला गया ताकि बारिश में झपास या फिर धूप से आप बच सको। उसके साथ सपोर्ट के लिए दोनों तरफ से आप देखोगे तो यहाँ पे बॉक्सनुमा डिज़ाइन का विंडो का प्रयोग है वो किया गया है। तो दोस्तों बात किया जाए फ्रंट एलिवेशन का, तो यहाँ पे कम पैसा में बनने वाला है एक सुंदर सा आपको फ्रंट एलिवेशन आने वाला दिन में देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इस घर का छत के ऊपर में जो पैरापेट वाला होगा वो भी कमाल का होगा, वहाँ भी अच्छा डिज़ाइन बनने वाला है। एक बात और गौर कीजिएगा कि कभी भी आप घर के सामने की तरफ या साइड की तरफ छज्जा निकालते हो तो नीचे में लाइट का पॉइंट आप ज़रूर दिलवा दीजिएगा। अगर रात में आपको अपने घर को सुंदर दिलवाना है तो उसमें ये मदद करता है। और इसके साथ मेन एंट्रेंस के साथ जैसे ही आप घर में प्रवेश करते हो दाहिने साइड में आपको मिल जाता है सीढ़ी और साथ में हॉल के साथ साथ ये डाइनिंग एरिया देख सकते हो। लंबा है लेकिन बड़ा सा यहाँ पे आपको एरिया मिलता है हॉल और डाइनिंग एरिया के लिए। उसके साथ कुछ इस तरीक़ा से इस घर का सीढ़ी बना हुआ है, ये देख सकते हो। और इसके साथ साथ बात कर लिया जाए कि इस घर में क्या क्या आपको मिलने वाला है, तो टोटल इसमें छः रूम मिलने वाला है आपको। सारा चीज़ें बताऊंगा। पहले मैं आपको लेफ्ट साइड का कंस्ट्रक्शन दिखाऊंगा, उसके बाद राइट साइड का जो कंस्ट्रक्शन है उसे मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ। ये देख सकते हो हॉल के लास्ट में आपको कॉमन टॉयलेट बाथरूम इस घर के लिए है वो बनाया जा रहा है, ये आप देख सकते हो। तो उसके बारे में बताऊंगा, सारा चीज़ दिखाऊंगा, लेकिन चलते हैं बारी बारी से देखते हैं। लेफ्ट साइड का पहले बात कर ले तो यहाँ पे आपको इस घर के लिए मिल जाता है पहला रूम, ये देख सकते हो पहला रूम है। और इसके जस्ट बगल में एक और रूम इसी के अंदर में बनाया गया। कैसे बनाया गया आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हो ये पहला रूम है, डबल विंडो के साथ में यहाँ पे काम है वो किया गया है। ये देख सकते हो कॉर्नर का रूम है सामने तरफ का। उसके साथ इसी रूम के जस्ट अंदर से ही देखिएगा तो एक और रूम बना लिया गया है और उसके लिए दरवाज़ा है वो यहाँ पे रखा गया है। ये आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। ये देखिए ये इस घर के लिए दूसरा BEDROOM है। lintel लेवल तक का काम कंप्लीट हो चुका है। देख सकते हो एक और विंडो आपको यहाँ पे देखने में मिल जा रहा है। तो दो रूम आपको बायां साइड में एक से सटा हुआ एक और रूम आपको देखने को मिलता है। पहला रूम या दूसरा रूम आप देख चुके हो। थोड़ा और आप आगे चलेंगे और देखेंगे कि किस तरीक़ा से है। उसे अंदर से आपको दरवाज़ा मिला था और उसके साथ चलते हैं थोड़ा और आगे। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो आपको इस घर के लिए किचन का जो निर्माण है वो देखने को मिलेगा। ये देख सकते हो तीन फीट बाई सात फीट के डोर के साथ में और यहाँ पे एक और आपको रूम देखने को मिलेगा, उसको भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको इस घर का जो किचन है उसको दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि constructioncost का वीडियो हर चीज़ आपको देखना ज़रूरी रहता है, तभी आप रेट का एनालिसिस कर पाइएगा। तो देखिए इस तरीक़ा से एल शेप का किचन प्लेटफॉर्म का जो निर्माण है वो चल रहा है। स्लैब कास्टिंग किया गया है ढाई इंची मोटा यहाँ पे। उसके साथ साथ यहाँ पे विंडो के लिए जगह दिया गया है लगभग चार फीट बाई साढ़े तीन फीट के आसपास का साइज़ का। और इसके साथ ये देख सकते हो डेढ़ फीट बाई दो फीट वाला सिंक लगाने के लिए भी यहाँ पे जगह है वो छोड़ा गया है। तो देखा आपने कि किचन का जो काम है स्लैब का कास्टिंग तक का यहाँ पे किया गया है। एक और रूम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ये पीछे वाला छोर है, देखिए कॉर्नर वाला रूम है, इसलिए यहाँ पे भी डबल विंडो आपको मिल जाता है, एक विंडो इधर और दूसरा विंडो यहाँ पे। तो तीन रूम आपने देखा लेफ्ट साइड में है। किचन भी आपने देख लिया है कि लेफ्ट साइड में ही निर्माण है वो किचन का किया गया है। आखिरी छोर पर टॉयलेट और बाथरूम इस घर के लिए बनाया गया है। तो देखा आपने लेफ्ट साइड में तीन रूम के साथ आपको किचन देखने को मिलता है। उसके साथ अब बात कर लीजिए राइट साइड का, मैं बिल्कुल एंट्रेंस पॉइंट के पास खड़ा हूँ। इस तरीके से सीढ़ी है, इधर का मैंने आपको दिखाया अभी कि किस तरीके से दो रूम के साथ किचन, फिर लास्ट में आपको तीसरा रूम है, यहाँ पर टॉयलेट बाथरूम है। अब राइट साइड के चलते हैं और देखते हैं कि आखिर इधर किस तरीक़ा से कंस्ट्रक्शन है वो किया जा रहा है। ये देख सकते हो इस तरीक़ा से इस घर के लिए सीढ़ी का निर्माण है वो किया जा रहा है। और यहाँ पे आपको इस घर के लिए मिल जाता है उसी तरीक़े से बना हुआ दो रूम। ये देख सकते हो ये पहला रूम है, इसका काम भी lintel लेवल तक कंप्लीट है, बीम का कास्टिंग हो चुका है lintel लेवल के बीम का। उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए दूसरा रूम, ये देख सकते हो ये दूसरा रूम है। एक विंडो आपको इधर और दूसरा विंडो आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। तो दाहिने साइड में भी उसी तरीके से बना हुआ ये दो रूम है, आपने देख लिया। उसके साथ थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो एक और यहाँ पे छोटा सा जगह आपको मिल जाता है जहाँ पे एक एग्जिट डोर भी रखा हुआ है, ये देख सकते हो। इस तरीक़ा से बाहर जाने के लिए भी एक रास्ता यहाँ पे छोड़ा गया है इसी रूम के अंदर से। उसके साथ ये और इधर आपको एक रूम देखने को मिल जाता है। ये पीछे साइड का जो दाहिने साइड का पीछे वाला कॉर्नर है, वहाँ पे आप देख सकते हो कि ये घर का छठा रूम है और दो विंडो के साथ भी इसे बनाया गया है। तो टोटल इसमें छः BEDROOM के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी आपको देखने को मिल रहा है। कैसे बनाया गया है एक बार और मैं आपको बता दूंगा। देखिए वहाँ से आप एंटर करते हो, हॉल के साथ साथ ये डाइनिंग एरिया है, वहाँ पे आपको सीढ़ी है और वहाँ पहला रूम है, ये दूसरा रूम है, ये देख सकते हो दोनों के दरवाज़ा एक ही जगह है। फिर उसके साथ ये इस घर के लिए तीसरा रूम है, ये मैं खड़ा हूँ यहाँ पे टॉयलेट और बाथरूम है।
इसके साथ हॉल के जो दाहिने साइड का कंस्ट्रक्शन है उसे भी मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। वहाँ पे दो रूम आपको देखने को मिला था, उसके साथ ये देख सकते हो वो पहला रूम और दूसरा रूम के अंदर से दरवाज़ा, फिर यहाँ पे किचन, उसके साथ फिर आपको यहाँ पे इस घर के लिए दाहिने साइड का तीसरा रूम, मतलब तीन लेफ्ट साइड में रूम है, तीन राइट साइड में रूम है, टोटल छः रूम के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी आपको यहाँ पे मिल। दोस्तों बहुत ही आराम से आप देख सकते हो कि यहाँ पे lintel लेवल तक का काम कंप्लीट हो चुका है। lintel लेवल का जो बीम है उसका भी कास्टिंग कर लिया गया है। ये देख सकते हो साढ़े चार इंची डेप्थ वाला यहाँ पे जो बीम है उसका कास्टिंग है वो किया गया है। ये आप देख सकते हो। इसका नियमता देखा जाए तो पाँच इंची का यहाँ पे ढलाई करना चाहिए, जिसमें चार सरिया का प्रयोग होना चाहिए, आठ एम एम का कम से कम। आप चाहो तो दस एम एम का सरिया भी वहाँ पर उपयोग कर सकते हो। इस घर का फर्श का अगर बात कर लिया जाए तो देख सकते हो सॉइल फिलिंग तक का काम कंप्लीट यहाँ पे कर लिया गया है। मिट्टी का जो भराई है उसका काम यहाँ पे किया गया है। आप बहुत ही आसान तरीका से यहाँ पे देख सकते हो। सारा रूम का कहानी सेम है, नीचे का जो फिलिंग है उसका काम किया गया। उसके साथ जो अंदर का दीवार है जिसे हम लोग पार्टीशन वाल बोलते हैं वो पाँच इंची का ही यहाँ पर रखा गया है। ये देख सकते हो ये पाँच इंची का ही दीवार है। अंदर का सारा वाल, एक वाल नहीं सारा वाल को आप देखिएगा तो पाँच इंची का ही यहाँ पे काम है वो किया गया है। ये पार्टीशन वाल है और अगर प्रॉपर तरीके से कॉलम और बीम लगाते हो तो पाँच इंची का भी देख सकते, देख सकते हो जो काम है यहाँ पे पार्टीशन वाल का, उससे आपका काम है वो चल सकता है। सारा वाल बाहर का दीवार है वो दस इंची का है, ये आप इजीली देख सकते हो। अंदर का दीवार है वो जो पार्टीशन वाल के रूप में रखा गया है पाँच इंची का ही यहाँ पे रखा गया है। तो इस तरीका से इस घर का जो काम है वो किया जा रहा है। सीढ़ी भी आप देख सकते हो कि lintel लेवल तक कंप्लीट कर लिया गया है। तो दोस्तों अब आप ये जानने के लिए इच्छुक होंगे कि आखिर इस छः BEDROOM के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ में सीढ़ी बनाने में जो अब तक का काम किया गया है आखिर कितना रुपये का खर्चा इस घर में आया है। तो मैं बता दूं इस ठेकेदार के अनुसार इस घर को बनाने में अब तक सात लाख अस्सी हज़ार के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। ये मैं आपको टोटल जो खर्चा आया है उसके बारे में बता रहा हूँ। लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को इंक्लूड करते हुए जो खर्चा आया है वो सात लाख अस्सी हज़ार के आसपास में आ चुका है, जिसमें इस घर के लिए नक्शा बनवाया गया, फुटिंग के लिए गड्ढा खुदवाया गया, उसके बाद फिर इसमें फिलिंग के लिए, बैक फिलिंग के लिए मिट्टी का उपयोग किया गया। सारा खर्चा मैं अब तक आपको बता रहा हूँ। तो अगर आप भी इस तरीक़ा से घर बनाना चाहते हो 45 फीट बाई 32 फीट के आसपास का साइज़ में, तो आपको सात से आठ लाख के आसपास का एस्टिमेशन रखना चाहिए lintel लेवल तक का काम के लिए। आगे जैसे जैसे काम आगे बढ़ेगा वैसे वैसे मैं आप लोग के लिए वीडियो बिल्कुल स्टेप वाइज लाऊंगा। इस घर का वीडियो मैंने पहले भी आप लोग को दिखाया हुआ था, जहां पे आप लोगों ने इस घर का फुटिंग का काम, उसके साथ प्लिंथ लेवल तक का काम को देखा था कि किस तरीक़ा से इसका काम है वो किया गया था और कितना रुपये का खर्चा आया था। अगर रेगुलर रेगुलर आप मेरे व्यूअर हो, आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे घर बनाने से संबंधित वीडियो दो सालों से मिलता आ रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। तो बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और हमारे पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।